प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने मीडिया को जारी बयान में पुलिस विभाग के जवानों द्वारा अपनी मांगों के समर्थन में किए गए विरोध प्रदर्शन को जयराम सरकार की असंवेदनशीलता का एक और उदाहरण करार देते हुए कहा कि प्रदेश के इतिहास में पहली बार फोर्सेस में कार्यरत जवानों को आंदोलन की राह अपनानी पड़ी, जो अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है।
पुलिस विभाग के जवानों द्वारा मुख्यमंत्री के निवास पर सामूहिक तौर पर किया गया प्रदर्शन और विरोध प्रदेश के इतिहास में पहली बार एक ऐसी प्रथा को जन्म दे गया जिसमें जो फोर्सेस हैं उसके जवानों को भी सरकार के उपेक्षापूर्ण रवैये, भेदभावपूर्ण कार्यप्रणाली और अपनी मांगों के समर्थन में आंदोलन का रास्ता अख्तियार करना पड़ा, जो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और जयराम सरकार की फोर्सेस के प्रति और फोर्सेस में काम करने वाले जो जवान हैं उनके प्रति असंवेदनशीलता जो है उसको दर्शाता है। जैसे कि जेसीसी की जो बैठक है उसकी आउटकम जो है उसमें 2016 से कर्मचारियों को देय जो वेतनमान था उसको देने की घोषणा की गई है, जिसमें सरकार ने लगभग पाँच वर्ष का समय लिया और कर्मचारियों को जो देय वेतनमान था उसको इस प्रकार से प्रचारित करने का प्रयास सरकार कर रही है जैसे उसने कर्मचारियों के ऊपर कोई मेहरबानी की हो। वास्तविकता ये है कि प्रदेश के चाहे कर्मचारी हों चाहे पेंशनधारी हों, किसी भी वर्ग को कोई अतिरिक्त लाभ जो है वो सरकार की तरफ से पिछले चार वर्षों में नहीं दिया गया है। उल्टा जो है कर्मचारियों के वेतन में कटौती करके उनके डीए को रोककर कर्मचारियों का नुकसान इस सरकार ने किया है। इसी के साथ एक हज़ार से लेकर दस हज़ार के जिस वित्तीय लाभ की बात की गई है उसमें एक बात स्पष्ट समझ आ जानी चाहिए कि प्रदेश के अंदर क्लास थ्री और क्लास फोर श्रेणी के जो कर्मचारी हैं उनकी संख्या जो है वो बहुत अधिक है और महंगाई के इस ज़माने में जो वित्तीय लाभ इस महंगाई को मीट आउट करने के लिए इस श्रेणी के कर्मचारियों को मिलना चाहिए था, उससे वो वंचित रहे हैं। लबोलुआब ये है कि चार वर्षों में प्रथम बार की गई जेसीसी की मीटिंग से ना तो प्रदेश के जो पेंशन धारक हैं उनको, ना कर्मचारियों को किसी भी प्रकार का वित्तीय लाभ जो है वो मिला है और जो एरियर देने की बात सरकार ने की है उसकी समय अवधि क्या होगी, उस बात को भी अंधेरे में रखा गया है, उसमें भी कोई स्पष्टता नहीं है।
सिटी चैनल के लिए Hamirpur से सुमित राठौड़ की रिपोर्ट।